लखनऊ में अखिलेश और शिवपाल के गठबंधन पर कैबिनेट मंत्री सुरेश राणा ने बयान दिया। कहा कि इस गठबंधन का उत्तर प्रदेश से कोई लेना देना नहीं है। शिवपाल और अखिलेश को जनता देख चुकी है। वहीं किसानों के मुद्दे पर भी उन्होंने बात की। इस दौरान उनसे हमारे संवाददाता ने कुछ और बातें भी साझा की। क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
उत्तर प्रदेश में आगामी चुनाव है और ऐसे में किसानों का मुद्दा प्रमुख रहने वाला है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लगातार किसानों के मुद्दे पर लगातार अपनी बात रखते हैं और साफ तौर से बीजेपी पर आरोप लगाते हैं कि जो मैनिफेस्टो है उस पर जो किसानों के लिए जो आय दुगनी की बात कही गई थी वो तक पूरी नहीं हुई। हमारे साथ गन्ना मंत्री सुरेश राणा जी बात करने के लिए। सर, अखिलेश यादव लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं किसानों के मुद्दे पर, कैसे देखते हैं आप इसको?
नहीं, कम से कम अखिलेश जी को किसान याद आया चुनाव में, ये अच्छी बात है। और बाकी जब वो मुख्यमंत्री रहे उस समय याद आता तो ज़्यादा बेहतर रहता। मुझे याद है जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो गन्ना किसानों को दो किस्तों में भुगतान मिलता था और पाँच-पाँच वर्षों का गन्ना किसानों का बकाया था। और उत्तर प्रदेश में योगी सरकार आने के बाद छः सालों का जो गन्ना किसानों का बकाया था वो भुगतान कराने का काम किसी ने किया तो आदरणीय योगी जी ने किया। आप गेहूं की खरीद देखें, गेहूं की पूरे उत्तर प्रदेश में नौ से दस लाख मीट्रिक टन की खरीद होती थी। आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के कुशल नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में पचपन लाख मीट्रिक टन पर एनम गेहूं की खरीद हुई है।
अब बात बात की जाए बुंदेलखंड की, चाचा शिवपाल और अखिलेश अब एक मंच पर दिख रहे हैं और गठबंधन की बात कह रहे हैं, कैसे देखते हैं इसको आप?
आखिर ये सोचना पड़ेगा ये गठबंधन क्यों है। इन गठबंधन के पीछे की राजनीति है। दो हज़ार उन्नीस का गठबंधन कहता था मोदी जी को रोकना है, जनता ने कहा मोदी जी को कोई रोक नहीं सकता। बड़े से बड़े गठबंधन किए, और तो और सपा बसपा का गठबंधन उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा गठबंधन है। और सपा बसपा का गठबंधन होने के बावजूद भी उत्तर प्रदेश की जनता ने कहा नहीं नहीं, हमारा गठबंधन मोदी जी और योगी जी के साथ है। और आपने देखा होगा क्लीन स्वीप लोकसभा के चुनाव में कर दिया। अब बाईस में सबका एक ही नारा है, योगी जी को रोकना है। क्यों रोकना है योगी जी को? क्योंकि किसी को बेईमानी की छूट नहीं है, किसी को गुंडागर्दी की छूट नहीं है, कोई कानून व्यवस्था को हाथ में नहीं ले सकता। आज यहाँ एक्सप्रेस वे बन रहे हैं, उत्तर प्रदेश का विकास बढ़ रहा है, तो कुछ लोग ऐसे हैं ना जिन्हें परिवार का विकास अच्छा लगता है, उत्तर प्रदेश का विकास अच्छा नहीं लगता, इसलिए गठबंधन बना रहे हैं।
तो ये थे सुरेश राणा जी। साफ तौर से एक बार फिर उनका कहना है कि किसान, समाजवादी, किसान जो है योगी आदित्यनाथ सरकार के साथ खड़ा हुआ है और आगे भी खड़ा रहेगा। कैमरा राहुल चौहान के साथ मैं ओम पांडे, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।